Hello everyone, welcome to my channel drawing 99। आज की इस वीडियो में भी हम कुछ नए क्वेश्चन स्टडी करेंगे। पिछली हमने दो वीडियो में भी कुछ क्वेश्चन स्टडी किए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी हैं तो आप इस वीडियो के एंड स्क्रीन में या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। और आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पहला क्वेश्चन है, तीन गर्म रंगतों के नाम लिखिए। नंबर एक, लाल, लाल नारंगी, लाल बैंगनी। तीन शीतल रंगतों के नाम लिखिए। नीला, नीला हरा, नीला बैंगनी। उष्ण रंग कितने होते हैं? चार रंग होते हैं। नंबर एक, लाल, पीला, लाल नारंगी, लाल बैंगनी। तटस्थ रंग कितने होते हैं? तटस्थ रंग दो होते हैं, काला, सफ़ेद। द्वितीय रंग कितने होते हैं? चार। नंबर एक, हरा, बैंगनी, नारंगी, धानी, जो प्राथमिक रंगों के मिश्रण से बनते हैं वह द्वितीय रंग कहलाते हैं। ठंडे प्रभाव वाला रंग कौन सा है? नीला रंग। लाल रंग से कौन सा भाव प्रकट होता है? लाल रंग से प्रेम, युद्ध एवं खतरे का भाव प्रकट होता है। नवीन रंग पद्धति के अनुसंधानकर्ता कौन थे? ओस्टवाल्ड। ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में कितने रंग होते हैं? ओस्टवाल्ड के रंग चक्र में आठ रंग होते हैं। कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होगी? Two B. टू बी बढ़ते हुए क्रम में जितना भी, जैसे two B, four B, six B, eight B बढ़ता रहेगा, उतनी डार्कनेस भी बढ़ती रहेगी। शांति का प्रतीक रंग कौन सा है? सफ़ेद। सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक है। आदर्श रंग कितने होते हैं? आदर्श रंग आठ होते हैं। चारकोल क्या है? चारकोल ग्रेफाइट, ग्रेफाइट से बनी होती है। भारत में प्रागैतिहासिक चित्र जिराफ ग्रुप कहाँ पाया जाता है? आजमगढ़ में। जिराफ ग्रुप का चित्र आजमगढ़ में पाया जाता है। अजंता की किस गुफा मंदिर अजंता की किस गुफा मंदिर के मंडप की छत पर सर्वश्रेष्ठ आलेखन प्राप्त होता है? अजंता की गुफा संख्या दो में सर्वश्रेष्ठ आलेखन प्राप्त होता है। दो सौ का कुल नारी भित्ति चित्र कहाँ पर अंकित है? बाघ की गुफाओं में। भारतीय चित्रकला में मानव आकृति को आदर्श प्रमाण क्या है? भारतीय चित्रकला में मानव आकृति का आदर्श प्रमाण क्या है? 208 अंगुल। कार्ले भित्ति चित्र किस राज्य से संबंधित है? महाराष्ट्र से। तनखस कुंडलिनी चित्र किस क्षेत्र में है? लद्दाख। तनखस कुंडलिनी नामक चित्र लद्दाख में बनाए जाते हैं। राजा रवि वर्मा के चित्रों का बड़ा संग्रह कहाँ है? चित्र आर्ट गैलरी त्रिवेंद्रम में। खजुराहो का विख्यात मंदिर किस प्रांत में है? मध्य प्रदेश में। बादामी गुफा कहाँ पाई जाती हैं? आईहोल, जो महाराष्ट्र राज्य के नज़दीक है। समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं? जिसका आधार कोण 90 डिग्री का होता है, वह समकोण त्रिभुज कहलाता है। उस भूतपूर्व प्रधानमंत्री का नाम बताइए जो चित्रकार भी था। वीपी सिंह। चित्रकला किस श्रेणी में आती है? दृश्य कला। चित्रकला जो है वो दृश्य कला की श्रेणी में आती है। बोधिसत्व ब्रजपाणी चित्रण किस शैली के अंतर्गत आता है? अजंता चित्र शैली के अंतर्गत। तेल चित्रण में किस तेल का प्रयोग किया जाता है? तारपीन का तेल, अलसी का तेल, इन दो तेलों का प्रयोग किया जाता है ऑयल कलर पेंटिंग बनाने में, यानी कि तेल चित्रण करने में। यूरोपियन चित्रण पद्धति पर धार्मिक चित्र सर्वप्रथम किस भारतीय चित्रकार ने बनाए? ट्रावण के राजा रवि वर्मा ने। मरती राजकुमारी का प्रसिद्ध चित्र अजंता की किस गुफा में चित्रित है? सोलहवीं गुफा में। वर्ण किसका गुण है? प्रकाश का। वर्ण प्रकाश का गुण है। बिना प्रकाश के आप किसी रंग को नहीं पहचान सकते। ठीक उसी तरह से जैसे एक अंधेरे कमरे में आप किसी भी रंग की वस्तु को नहीं पहचान सकते, जब तक आप वहाँ लाइट ऑन नहीं करोगे, यानी कि प्रकाश आएगा, तो आप फिर प्रकाश के माध्यम से ही सभी कलर को पहचान सकते हैं।
मार विजय भित्ति चित्र अजंता की कौन सी गुफा में है? गुफा संख्या एक में। चित्रकार निहाल चंद किस चित्रण शैली से संबंधित थे? किशनगढ़ चित्र शैली से। निहाल चंद किशनगढ़ चित्र शैली से संबंधित हैं। अब्दुल रहमान चुगतई किससे संबंधित थे? बंगाल चित्र शैली से। बंगाल शैली के प्रमुख चित्रकार थे। प्रथम ग्रेफाइट पेंसिल बनी सोलह ईस्वी में। कोटा चित्रशैली के चित्रण का विषय क्या था? शिकार के दृश्य। कोटा चित्रशैली में सर्वाधिक शिकार के दृश्य ही बने हैं। हजमनामा क्या है?
हजमनामा अमीर हजमा की कहानी जो अकबर के समय में चित्रित हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांस्य धातु निर्मित नर्तकी की मूर्ति की लंबाई कितनी है? साढ़े चार सेंटीमीटर। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और हाँ, इन वीडियो के माध्यम से हमने 108 क्वेश्चन स्टडी किए जो हाई स्कूल व इंटर व सभी कला परीक्षाओं के लिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।